सो, अगर आप एक smartphone यूज़र हो तो आपके पास पाँच ऐसे accessories है जो कि गारंटीड होनी चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या कर रहे हो? मतलब smartphone यूज़ कर रहे हो फिर भी। और ये पार्ट वन है इसके अंदर मैं बेसिक पाँच चीज़ें बताऊँगा फिर पार्ट टू आएगा उसके अंदर थोड़ी एडवांस होगी फिर थोड़ी एडवांस होगी। तो ये पार्ट वन है इसके अंदर बेसिक है तो हो सकता है काफ़ी सारे लोगों के पास पहले से वो सारी चीज़ें हो जो मैं बता रहा हूँ। फिर भी इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना और कमेंट करके अपने ओपिनियन बताना। बाकी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में स्टार्टिंग में मैंने एक लिंक दिया हुआ है उस पर जाके आप ये सारे प्रोडक्ट बाय कर सकते हो और उस लिंक पर ज़रूर से एक बार जाके चेकआउट करना। वहाँ पे मैंने इन प्रोडक्ट के अलावा और भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐड कर रखी है जो कि आपको पसंद आ सकती है तो आप जाके एक बार ज़रूर से चेकआउट करना। बाकी चलो आज की अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले accessories के बारे में, वो है सबसे बेसिक चीज़, वो है पावर बैंक। पावर बैंक आपको पता है किस लिए यूज़ होता है, फ़ोन को चार्ज करने के लिए। तो एक पावर बैंक आपके पास ज़रूर से होना चाहिए क्योंकि ये चार्ज तो करता है, आप ट्रैवलिंग पे जा रहे हो, कहीं बाहर जा रहे हो तो वहाँ पे तो आप इसको ले जा ही सकते हो। बाकी यहाँ पे यूएसबी पोर्ट भी मिलते हैं, वहाँ से आप इसको डायरेक्टली अलग तरीके से भी यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पर मेरे पास ये एक यूएसबी लाइट है तो इसको भी हम यहाँ पे लगा के डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। काफ़ी सारी चीज़ें आती है जो कि पावर बैंक के ऊपर डायरेक्टली आप लगा के चला सकते हो यूएसबी वाली। तो ये एक ऐसी चीज़ है ना जो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल भी है मोबाइल के लिए भी और मोबाइल के साथ आने वाली काफ़ी सारी चीज़ों के लिए भी। तो मेरा वाला तो ये रेडमी का बीस हज़ार एम एच वाला है, बाकी जो बेस्ट वाले होंगे उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब बात करते हैं सेकेंड एसेसरी के बारे में। तो ये है सेकेंड एसेसरी, मेरे पास ये अलग ब्रांड का है एक, ये है टी डब्ल्यू एस, यानी कि अपने एयरबड बोल सकते हो एक तरीके से। तो इसको आप लगा के डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो। आपके पास एक वायर वाला तो होता ही होगा, मोस्टली लोगों के पास होता है, लेकिन एक वायरलेस भी होना चाहिए, चाहे वो ब्लूटूथ वाला होता है जो गले में लटका के रखा जा सकता है, या फिर कुछ इस टाइप का टी डब्ल्यू एस या फिर एयरबड है, उस टाइप का कुछ ना कुछ आपके पास ज़रूर से होना चाहिए, मतलब वायरलेस, क्योंकि वायर के साथ तो फ़ोन आप साथ में लेकर हर बार नहीं घूमते हो। हो सकता है आपको घर में कुछ ऐसा काम है जो कि आप काम करते टाइम आप लगाना चाहते हो, तो फ़ोन आप साइड में रख के ये लगा के डायरेक्टली गाने वाने सुन सकते हो, कॉल पर बात कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से ये एक ऐसी चीज़ है जो कि नेसेसरी के अंदर आती है, मतलब आपके पास होनी चाहिए अगर आप एक smartphone यूज़र हो तो। तो मैं जो ये यूज़ कर रहा हूँ ये एक अलग कंपनी की तरफ से मिला हुआ है, बाकी जो बेस्ट होंगे उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली चेक कर सकते हो। अब बात करते हैं तीसरी चीज़ के बारे में। तो तीसरी जो चीज़ है वो है ये मोबाइल स्टैंड। ये बेसिकली एक मोबाइल स्टैंड है, मेटल का बना हुआ, सौ रुपये का है। मैंने प्रीवियस वीडियो में इसको अनबॉक्स किया था, अगर आपने देखा होगा तो। तो ये सौ रुपये का आता है और ये आपके पास होना चाहिए। मैंने देखा है ना काफ़ी सारे लोगों के घर में होता है और काफ़ी सारे लोगों के घर में नहीं होता। जिनके घर में होता है वो मोस्टली रेगुलरली यूज़ करते हैं, या तो उनका स्पेसिफिक टाइम होता है, या फिर कुछ लोग का ऐसा होता है कि मैं मूवी देखूंगा उस टाइम पे यूज़ करूंगा, ऐसा उनका फिक्स रहता है। लेकिन जो लोग के पास नहीं होता है वो तो यूज़ करते ही नहीं है, उनके पास भी ये एक होना चाहिए। मतलब इसकी ज़रूरत कभी भी आपको पड़ सकती है किसी भी टाइम, या फिर आपको ना पड़े, आपके घर पे कोई गेस्ट आया है, या फिर हो सकता है कि सबको मिलके कुछ चीज़ देखनी है, उस टाइम पे आपको एक मोबाइल स्टैंड की ज़रूरत पड़ सकती है। और ये सौ रुपये का है मेटल का। तो मेरे हिसाब से ये एक ऐसी चीज़ है, ये भी आपके पास होनी चाहिए अगर आपके पास मोबाइल है तो। तो इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको बाय कर सकते हो। बात करते हैं अगली चीज़ के बारे में। अगली चीज़ मेरे पास है लेकिन मेरे को मिल नहीं रही है, वो है O T G connector. O T G connector basically क्या होता है, आपका जो फ़ोन होता है यहाँ पे कनेक्ट हो जाता है और फिर आप यूएसबी वाली चीज़ें यूज़ कर सकते हो अपने फ़ोन के अंदर। जैसा कि मैंने दिखाया आपको ये वाली लाइट अभी यूएसबी वाली पावर बैंक के अंदर लगा के दिखाई, अगर आपको ये फ़ोन के अंदर लगानी है यूएसबी वाली तो ओटीजी कनेक्टर का यूज़ करके आप यूज़ कर सकते हो। तो जो चीज़ें मैं बोल रहा था कि पावर बैंक के अंदर आप काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि लगा के यूज़ कर सकते हो, वो सारी आप फ़ोन में भी कर सकते हो अगर आपके पास एक ओटीजी कनेक्टर रहेगा तो। ओटीजी कनेक्टर बेसिकली दस, बीस, तीस रुपये के आसपास आपको मिल जाता है, लेकिन ऑफलाइन जाके लाना पड़ेगा। अगर ऑनलाइन लाओगे तो सौ रुपये के आसपास मिल जाएगा। सो ओटीजी कनेक्टर भी एक ऐसी चीज़ है जो मेरे हिसाब से आपके पास होनी चाहिए अगर आप एक smartphone यूज़र हो तो, क्योंकि उसकी ज़रूरत आपको कभी भी पड़ सकती है और उसके काफ़ी सारे अलग अलग यूज़ है। मैं सारे अभी बता नहीं सकता, लेकिन हाँ अगर आप कमेंट करोगे तो मैं एक वीडियो बना के बता सकता हूँ। सो इस वीडियो की लास्ट चीज़ मैं आपको बताऊँ उससे पहले आप लोग लाइक जरूर से कर देना, सब्सक्राइब भी कर सकते हो और कमेंट करके बताना ये पार्ट आपको कैसा लगा। अगले पार्ट के अंदर हम थोड़ा एडवांस जाएंगे, मतलब ऐसी चीज़ें बताएंगे जो कि काफ़ी कम लोगों के पास होती है और होनी चाहिए, मतलब यूजफुल चीज़ें, ऐसा नहीं कि कुछ भी दिखा दिया। सो कमेंट भी जरूर से करना। बाकी चलो बात करते हैं लास्ट चीज़ के बारे में। लास्ट चीज़ है ये, ये है cable type C to type A, मतलब कि नॉर्मल अपने फ़ोन के चार्जर का जो केबल होता है ना, मेरा टाइप सी वाला फ़ोन है तो ये टाइप सी वाला एक केबल है जो कि ब्रेडेड केबल है, बोट की तरफ से आई थिंक ये मैंने मंगवाया था, लेकिन अभी ये नहीं मिलता है। तो इसके जैसे सिमिलर काफ़ी है जो कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। ये केबल आपको ज़रूरी है, आप पावर बैंक के अंदर ट्रैवलिंग के टाइम यूज़ कर सकते हो, कहीं बाहर जा रहे हो तो वहाँ पे किसी और के चार्जर के अंदर अगर आपको चार्ज करना है, मान लो आप घर से चार्जर लेके नहीं गए तो आप बाहर जाओगे वहाँ पे अगर आपको यूज़ करना है तो उस टाइम पे ऐसी केबल्स वगैरह काम आ जाती है। और एक केबल तो होनी चाहिए, मतलब ज़्यादा केबल्स नहीं हो तो भी। और ये वाली जो केबल है ना, मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी क्योंकि ये ब्रेडेड है तो इसको कुछ भी कर दो, ऐसा घुमा दो, तोड़ दो, मरोड़ दो, लेकिन ये टूटती नहीं है, मतलब ब्रेक नहीं होती या फिर काम करना बंद नहीं करती। सो बताना कमेंट करके वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय।